आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि एलिमेंट्स जिनको हम माइक्रोन्यूट्रिएंट के अंदर प्लेस नहीं कर सकते वो इनमें से कौन से हैं। तो बेसिकली हमसे यही पूछा है कि माइक्रोन्यूट्रिएंट इनमें से कौन सा नहीं है और कौन कौन से इसमें इंक्लूड है, वो हमारे साइड हो जाएंगे और जो नहीं आता है माइक्रोन्यूट्रिएंट में वो हमारा आंसर होगा। तो अब देखते हैं, प्लांट को 17 एसेंशियल मिनरल एलिमेंट्स चाहिए होते हैं जिनको दो कैटेगरी में हमने रखा है। एक कैटेगरी मैक्रोन्यूट्रिएंट की, मतलब ऐसे एलिमेंट्स जो प्लांट को लार्ज अमाउंट में चाहिए, और माइक्रोन्यूट्रिएंट जो प्लांट को स्मॉल अमाउंट में चाहिए। मतलब ये किस बेसिस पे हमने डिवाइड किया कि कितनी क्वांटिटी प्लांट को चाहिए इन न्यूट्रिएंट्स की। तो जो मैक्रोन्यूट्रिएंट है जैसे कि हमारा carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, potassium, calcium, manganese, phosphorus और सल्फर, इस तरह के जो एलिमेंट हैं ये हमारे मैक्रोन्यूट्रिएंट के अंदर आते हैं। और जबकि हम बात करें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की तो उनके अंदर आते हैं copper, zinc, molybdenum, chlorine, boron, nickel, iron और मैंगनीज। क्वेश्चन में हमसे पूछा है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में, तो मैंगनीज, मॉलिब्डेनम, कॉपर, कैल्शियम। तो अब अगर हम देखें तो मैंगनीज भी इसके अंदर आता है, मॉलिब्डेनम भी, कैल्शियम इसके अंदर नहीं आता है बट बोरोन आता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम अपने ऑप्शंस देखें तो कॉपर भी एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है। So option fourth calcium is the correct answer, क्योंकि कैल्शियम जो है वो एक मैक्रोन्यूट्रिएंट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।